So hey what's up Redmi Note 9 Pro Max users, आप में से बहुत सारे यूजर्स ऐसे हैं जिन लोगों को Redmi Note 9 Pro Max का नया अपडेट नहीं मिला, यानी कि MIUI version 12.0.4.0 update नहीं मिला। तो जिन लोगों को नहीं मिला उन लोगों को कैसा मिलेगा, इसका सॉल्यूशन इस वीडियो में।
शांति बनाए रखो आफत आने।
तो जितने भी Redmi Note 9 Pro Max user है उनमें से कुछ लोगों को Redmi Note 9 Pro Max का MIUI version 12.0.4.0 का अपडेट मिल चुका है, जिसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना दिया है। एंड कुछ उन लोगों ने उस अब वीडियो में देख के उस सॉफ्टवेयर को अपडेट कर लिया MIUI version 12.0.4.0 को। बट उनमें से बहुत सारे लोग ऐसे भी है जिन लोगों ने कमेंट सेक्शन में एक ही चीज़ कहा कि उनको MIUI version 12.0.4.0 का अपडेट नहीं मिला है। तो उन लोगों को कैसे मिलेगा एंड क्या सॉल्यूशन, वो सारी चीज़ मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहला देखिए, इसमें दो चीज़ें, या तो आपको मिला है फिर भी आपको नहीं मिल पाया, दूसरा आपको मिला ही नहीं है। तो मिल जो पहला वाला उसके बारे में बताता हूँ, आपको मिला है बट आपको नहीं मिल पाया, मीन्स क्या है। देखिए सब सबसे पहला वाला मीन्स ये है कि आपके स्मार्टफोन में आपका डिवाइस के लिए सॉफ्टवेयर भेज दिया गया है, बट आपका इंटरनेट कनेक्शन स्लो होने की वजह से या तो आपने चेक नहीं किया, आपने रिफ्रेश नहीं किया, उस वजह से आपको नहीं मिल पाया। तो आप लोगों को क्या करना है, अगर आप पहला कैटेगरी में हैं तो सबसे पहले तो आपको सेटिंग को अपने रिसेंट से हटाना है, फिर सेटिंग में जाना है, अबाउट फ़ोन में जाना है एंड यहाँ पे क्लिक करना है एंड उसके बाद हाई इंटरनेट कनेक्शन के साथ चेक फॉर अपडेट्स क्लिक करना है। आपको चार पांच बार चेक फॉर अपडेट्स देख लेना। एक बार और एक चीज़ आप कर लीजिएगा, फ़ोन को रिबूट करके, फ़ोन को आप रिबूट कर लीजिएगा। फ़ोन को रीस्टार्ट करने के बाद एक बार चेक कर लीजिएगा कि आपका स्मार्टफोन में MIUI version 12.0.4.0 का अपडेट आया है या नहीं है। तो अगर आ गया है तो फिर आप अपडेट कर सकते हैं, अगर नहीं आया तो इसका क्या सॉल्यूशन वो मैं बताता हूँ। देखिए अगर नहीं आया तो आपके पास अभी फ़िलहाल कोई सॉल्यूशन नहीं है, वो आप अगर एक्सटर्नल से फ्लैश करके वो, वो सारे अलग प्रोसेस भी आता है, उस पर मत कीजिए। तो देखिए सीधा सीधी बात है, इसमें बैच हिसाब से प्रोवाइड किया जा रहा है। Means Redmi Note 9 Pro Max का मान लीजिए कि वन लाख डिवाइस है, उसमें पहला बैच में टेन थाउजेंड डिवाइस को दिया गया, दूसरा बैच में अगला टेन थाउजेंड डिवाइस को दिया गया, ऐसे करके बैच वाइज भी कभी कभार सॉफ्टवेयर दिया जाता है। तो उस हिसाब से हो सकता है कि आपका बैच, आपका डिवाइस जिस बैच में उसमें थोड़ा सा लेट मिले, मीन्स बहुत ज़्यादा लेट नहीं, या तो two days, three days, otherwise one week के अंदर ही आपको सॉफ्टवेयर अपडेट मिल जाएगा, नया सॉफ्टवेयर अपडेट मिल जाएगा। तो आप थोड़ा वेट कर लीजिए, आपको नया सॉफ्टवेयर अपडेट जल्दी मिल जाएगा MIUI version 12.0.4.0 का। बाकी कुछ लोगों ने ये भी कमेंट किया MIUI version 12.0.3.0 का अपडेट आया है उनका डिवाइस में, तो उनको क्या करना है, उनको फिर से अपना रिसेंट से सब हटाना है एंड रिबूट करके सारी चीज़ में देख लेना। उसके बाद यहाँ पे चेक फॉर अपडेट अगर वो लोग करेंगे तो फिर उनको लगभग 1.7 1.8 जीबी का अपडेट मिल जाएगा MIUI version 12.0.4.0 का। तो ये सारे सॉल्यूशन थे जो कि मैंने आपको बता दिया। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो लाइक कीजिएगा। Redmi Note 9 Pro Max का MIUI version 12.0.4.0 update के बाद camera test, RAM test, speed test, gaming test, बहुत सारे टेस्ट आ रहे हैं, वीडियो प्रोसेसिंग में है, तो आप वेट कर लीजिए, चैनल सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा।